आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Vaidik Urja में। देखिए, शनि की स्थिति जो है वो 2020 में 2020 के आते आते ही बदल जाएगी। शनि ग्रह ऐसे ग्रह माने जाते हैं जब वो अपना राशि परिवर्तन करते हैं तो आपके जीवन में बहुत सारे बड़े बड़े परिवर्तन ला देते हैं। शनि ढाई साल एक ही राशि में रहते हैं। 2020 का नया साल आरंभ होगा और शनि भी अपना ढाई साल का राशि परिवर्तन कर लेंगे। तो ये एक बड़ी स्थिति हो सकती है सभी राशियों के लिए। आज हम यहाँ पर जानेंगे कि शनि सभी राशियों के लिए किस प्रकार का प्रभाव देंगे, किन राशियों को बहुत अच्छा प्रभाव देंगे, किन राशियों के लिए उनकी साढ़े साती या ढैया समाप्त होगी और किन राशियों के लिए आरंभ होगी। 24 जनवरी को शनि का राशि परिवर्तन होगा। शनि धनु राशि से निकलकर MakarRashi यानी कि अपनी ही राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो आप लोगों पर इसका प्रभाव क्या होगा आज यही जानेंगे। चलिए बात करते हैं सबसे पहले Mesh Rashi की। Mesh Rashi के लिए शनि की जो स्थिति है वो उनके कर्म भाव में आ जाएगी। कर्म भाव में शनि बहुत अच्छा फल प्रदान करेंगे, परंतु आप लोगों को मेहनत का फल देंगे। इसलिए मेहनत करना लाजमी है, मेहनत करना बहुत ज़रूरी है। मेहनत के बिना शनि कभी फल नहीं देते। Mesh Rashi के लिए एक अच्छी खबर ये है कि आपकी कुंडली में शश नामक राजयोग बनेगा, इससे आपको बहुत ही अच्छे फल मिलेंगे। आपके लिए कर्म भाव जो है वो काफ़ी विकसित हो रहा है, नए नए काम करने के आपको मौके मिलेंगे। काम का प्रभाव आपके ऊपर बड़ा लाभदायक होगा, आपको इसका फ़ायदा जो है वो काफ़ी गुना ज़्यादा मिल सकता है। शनि को प्रसन्न रखिए, बस इतना ध्यान रखिए, शनि आपको धन से सराबोर कर देंगे। अगली हमारी राशि है vrishabh Rashi. vrishabh Rashi के लिए 24 जनवरी को उनकी ढैया समाप्त होगी और शनि देव जो है वो उनके अष्टम भाव से निकलकर नवम भाव में आ जाएंगे। ये स्थिति कहीं ना कहीं अच्छी हो जाएगी, परंतु माता-पिता के साथ आपके अलगाव बढ़ सकते हैं। नौवां घर आपके पिता का भी माना जाता है, पिता के साथ किसी न किसी बात को लेकर टेंशन हो सकती है, परंतु फिर भी शनि की स्थिति यहाँ पर आपको अच्छा फल देगी। भाग्य स्थान में MakarRashi के शनि के आने से आप लोगों को कहीं ना कहीं लाभ भी जरूर मिलेगा। थोड़ी बहुत अड़चने साथ में आएंगी, परंतु लाभ भी जरूर मिलेगा। ये आपको मैंने डिटेल वीडियो दिया है, आप मेरे दूसरे चैनल ज्योतिष ऊर्जा पर जाकर उस डिटेल वीडियो को देख सकते हैं कि vrishabh Rashi के लिए 2020 के साल में शनि की स्थिति कैसी रहेगी। तो चलिए अब बात करते हैं आगे Mithun Rashi की। Mithun Rashi के लिए शनि की जो स्थिति है वो अष्टम भाव में आएगी। अष्टम भाव में शनि की स्थिति अच्छी नहीं मानी जाती, ऐसे में आप लोगों की दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। आप लोगों को सावधान रहना चाहिए। ऐसे में आप लोगों को वाहन चलाते हुए खासकर ध्यान रखना चाहिए, सेहत का ध्यान रखना चाहिए। कोई ना कोई वाद विवाद भी घर में बढ़ते हुए दिखाई देंगे। इसके लिए भी मैं डिटेल वीडियो आपको बनाकर ज़रूर दूंगी कि किस प्रकार रहेगी शनि की स्थिति। यहाँ पर आप लोगों के लिए सतर्कता है, आप लोगों को सावधान ज़रूर रहना चाहिए, क्योंकि शनि ढाई साल के लिए अष्टम भाव में विराजमान है, तो इसके लिए आप लोगों को दिक्कतें देंगे। परंतु MakarRashi के शनि है तो कहाँ यहाँ पर आप लोगों को कहीं ना कहीं अगर आप शनि को मना लेते हैं, खुश करते हैं, उसका दान करते हैं, तो आप लोगों के लिए मुश्किलें कम हो सकती हैं। इसलिए आप लोग शनि का दान ज़रूर करें। ऐसे में आप छाया दान कर सकते हैं, पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जला सकते हैं हर शनिवार को, तो ऐसा ज़रूर करें। आगे बात करते हैं kark Rashi की। kark Rashi के लिए शनि की जो स्थिति है वो आप लोगों के सप्तम भाव में आएगी। सप्तम भाव में आकर शनि आपको अच्छा फल प्रदान करेंगे। रिश्तों को लेकर आप में जो भी प्रॉब्लम्स थी वो कम हो सकती हैं। देखिए, शनि को सेपरेटिव प्लैनेट माना जाता है, शनि को पापकर्त्री ग्रह बोला जाता है, चाहे वो कितने ही अच्छे क्यों ना हो, फिर भी हम सब लोग शनि से डर कर रहते हैं क्योंकि वो अपने ही कर्मों का फल देते हैं। यानी कि अगर आप अच्छे कर्म करेंगे तो आपको अच्छे फल मिलेंगे, अगर आप बुरे कर्म करेंगे तो आपको बुरे फल मिलेंगे। परंतु यहाँ पर शनि की स्थिति अपनी राशि में है तो आप अगर अच्छे कर्म करते हैं तो कई गुना अच्छे फलों की उम्मीद भी कर सकते हैं। इसलिए जिन व्यक्तियों की कुंडली में शनि की स्थिति अच्छी है वो अगर अच्छे कर्म करते हैं तो उनको शनि छप्पर फाड़ कर धन दे सकते हैं। इसलिए इस स्थिति को समझकर आप अपने प्लान्स कीजिए, अपने आगे के कार्य कीजिए। तो यहाँ पर शनि की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर शनि आपको बहुत सारा लाभ दे सकते हैं अगर आप शनि की पूजा करते हैं, शनि की आराधना करते हैं। आप लोगों के लिए घर गृहस्थी के लिए बहुत ही अच्छी स्थिति बन सकती है। आय के साधन भी जुट सकते हैं, नए आय के साधन मिल सकते हैं। पार्टनरशिप में आपका अगर कोई बिजनेस है तो वो अच्छा चल सकता है, परंतु आप लोगों को शनि का ध्यान ज़रूर रखना होगा, इस बात का ध्यान रखें। आगे बात करते हैं Singh Rashi की। Singh Rashi की शनि की स्थिति Singh Rashi के लिए बहुत अच्छी कही जाएगी। छठे भाव में शनि आ जाएंगे, परंतु फिर भी आपको अच्छा फल प्रदान करेंगे। छठे भाव में शनि आकर आप लोगों के सबसे पहले तो कर्जे उतारने का काम करेंगे। अगर आपने कर्जे लिए हुए थे तो इस समय पर आप उतारने शुरू करें, शनि का पाठ करें, शनि की आराधना करें, आपके कर्जे ज़रूर उतर जाएंगे। इसके साथ शनि आपको बहुत अच्छा प्रभाव भी देंगे। Makar Rashi के शनि है, आप लोगों की बीमारियों को दूर करने का काम करेंगे। आप लोगों को ये अच्छी स्थिति मिलेगी, इसलिए आप इसका लाभ ज़रूर उठाइए। आगे बात करते हैं Kanya Rashi की। Kanya Rashi के लिए शनि की स्थिति पंचम भाव में है। पंचम भाव में शनि की ये स्थिति बच्चों के लिए अच्छी साबित होगी। बच्चे इस समय पर खूब मेहनती नजर आएंगे। हालांकि शनि जो है वो थोड़ा आलस देते हैं, परंतु यहाँ पर बच्चे मेहनत करेंगे क्योंकि Makar Rashi के शनि है। ये स्थिति Kanya Rashi के बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी होगी। ऐसे में बच्चों का ध्यान पढ़ाई में लग सकता है। आप लोगों को शनि का उपाय ज़रूर करना चाहिए, शनि आराधना ज़रूर करनी चाहिए। मैं इसलिए बार बार ये बात कह रही हूँ क्योंकि शनि को मनाने से ढाई साल के लिए आपके उस घर के प्रभाव आपको अच्छे मिलने लगते हैं जिस घर में शनि बैठा है और जहां पर उसका दृष्टि संबंध है। तो इसलिए शनि को मनाने में कोई नुकसान नहीं है। यहाँ पर शनि की स्थिति वैसे भी Makar Rashi की है, अपने ही घर में आकर शनि आपको बहुत बढ़िया प्रभाव देंगे। तो इसलिए आप लोग उसे मनाएं ज़रूर, उनका पाठ ज़रूर करें, शनि चालीसा पढ़ें, उनके बीज मंत्र का पाठ करें, पीपल पर दिया ज़रूर जलाएं। ऐसा करने से शनि का उचित प्रभाव आपको मिलेगा। वैसे भी Kanya Rashi के लिए उसकी ढैया समाप्त हो रही है, तो ये उनके लिए और भी अच्छी खबर है।
आप लोगों को शनि का और भी उचित प्रभाव मिलना शुरू हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर जो बताया है उसे आप ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए, ये था हमारा राशिफल छह राशियों के लिए। आज हमने जाना है कि मेष से लेकर Kanya Rashi तक के लिए शनि की स्थिति 2020 में कैसी होगी। आगे आने वाली वीडियो में मैं बताऊंगी कि तुला राशि से लेकर मीन राशि तक ये स्थिति कैसी रहेगी। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।